और कल का होमवर्क हो गया होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। चेक करता हूँ क्लास के बाद। तो कल जो पढ़ रहे थे हम डिविडेंड थियरी पढ़ रहे थे, दो टाइप का थियरी है, एक रेलिवेंट और एक इरेलीवेंट। रेलिवेंट थियरी ये बोलता है कि भैया आप अगर कोई कंपनी डिविडेंड पॉलिसी की वजह से या डिविडेंड पे आउट रेशियो की वजह से शेयर के प्राइस पे इफेक्ट पड़ता है कि नहीं पड़ता? पड़ता है। ये रेलिवेंट थियरी। इसमें दो लोग हैं, वॉल्टर्स और गॉर्डन। वॉल्टर्स का फॉर्मूला तो पता है हमको, हो जाएगा धीरे धीरे, D plus E minus D R by K E whole divided by K. Important है कि यार वॉल्टर का थियरी क्या है, वो बस इतना बोल रहा है कि देखो दो चीज़ें देखो, आर और के ई। अगर आर ज़्यादा है तो भाई इन्वेस्टमेंट कर दो, डिविडेंड मत दीजिए, पर के ई ज़्यादा है तो पूरा दे दीजिए, आप कमाने की स्थिति में नहीं हो। ऑल और नथिंग अप्रोच। दूसरा कौन आ गया? गॉर्डन। गॉर्डन भी वही सेम चीज़ें बोलता है, बट उसका एक फॉर्मूला है, पहले भी पढ़ा है, और क्या नाम था उसका? D one D one जी। गॉर्डन के फॉर्मूले में वो ये ऑल और नथिंग नहीं बोलता, वो बोलता कुछ तो देना पड़ेगा डिविडेंड, पर कुछ का उसने कोई डेफिनेशन नहीं बताया, बोलते प्राइस देखते हुए आप डिसाइड करना, और प्राइस निकालने का फॉर्मूला बताया D one divided by K E minus G. कभी भी गॉर्डन्स मॉडल से डिसीजन नहीं पूछेगा कि बताइए कितना डिविडेंड थे, सिर्फ और सिर्फ पूछेगा पी जीरो निकाल कर बताइए, वो हमको आता है। ठीक, आओ एक आध एग्जाम्पल भी करवाया था वापस, यार वही मैं डी वन लिखूंगा, डी जीरो लिखूंगा, ग्रोथ लिखूंगा, वही सारे एग्जाम्पल्स करने का सेंस नहीं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स लिखा है टी वाई के फोर, तो आप समझ गए हो कि आपके मॉड्यूल का क्वेश्चन है। ठीक है, एक बार पढ़ते हैं। The annual report of X Y Z provides the following information for the financial year 2020-21. Net profit कितना दिया है? पचास लाख, और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है पंद्रह परसेंट सौ लाख का, तो पंद्रह लाख का क्या जाएगा हमारा डिविडेंड, अर्निंग्स पता लग जाएगा कितना, thirty, thirty five lakhs. Number of shares दिया पाँच लाख, ईपीएस निकल जाए सेवन, आर दिया है ट्वेंटी परसेंट और के ई दिया है सोलह परसेंट। दिल करता है वॉल्टर, पर ध्यान से ये बोलता है गॉर्डन, तो गॉर्डन ही करना पड़ेगा। अगर डिविडेंड पे आउट रेशो कितना है, twenty five percent, fifty percent, hundred percent, हमें क्या निकालना, प्राइस पी जीरो।
तो पी ज़ीरो का फॉर्मूला हो गया, क्या था यार भूल, पी माइनस, हाँ ठीक, कुछ नया नया फॉर्मूला तो नहीं दिख रहा है। डिविडेंड पे आउट रेशो सबसे पहले कितना बोला है भाई? 25%। तो पी ज़ीरो इज इक्वल, बताओ ईपीएस, ओहो ईपीएस तो नहीं मालूम हमको, ईपीएस निकालना पड़ेगा ना यार। चलो ईपीएस निकाले पर सबसे, तो नेट प्रॉफिट कितना है? 50 लाख माइनस क्या कर दोगे? प्रेफरेंस डिविडेंड 100 लाख का 15%, 15 लाख, तो बोलो कितना आ गया? 35 लाख। ये आ गया हमारा earnings divided by number of shares 5 lakh, तो ईपीएस कितना आ गया? 7 रुपये। ठीक है, पहले में डिविडेंड कितना? 25%। चलो पी जीरो निकलते हैं, कितना अर्निंग? 7, 1 माइनस पॉइंट सेवन फाइव। बी का मतलब क्या होता है? रिटेंशन रेशो। 25% डिविडेंड दे रहे हो तो कितना बचा रहे हो? 75%। ठीक है, सीधा 7 इंटू पच्चीस परसेंट लिखने में कोई दिक्कत है क्या आपको? नहीं है, पर ये फॉर्मूला मॉड्यूल खोल लिया बाई चांस आपने, बोर हो रहे हो, ये खोल कर देख लिया तो होश उड़ जाएँगे यार ये क्या चक्कर है, इसलिए मैंने वो लिखवा दिया। ठीक है, यहाँ तक 7 इंटू पच्चीस परसेंट करो कितना आ रहा?
कैसे विश्वास करूं? One point seven five, one point seven five, one point seven five D zero है कि डी वन? अगर आप दोनों ही सही, अब आपकी मर्जी। सर इंस्टीट्यूट नहीं किया, क्या डी वन लेकर किया? आप डी जीरो लेकर भी कर सकते, पर जब भी ऐसा डिविडेंड पे आउट रेशियो अलग से देगा ना यार, तो आप ये वाला फॉर्मूला लगा देना, ई वन माइनस बी मतलब डी वन लेकर ही कर, ठीक है। सर ये तो रट्टा हुआ, हाँ अभी तो हम मजबूरी है, इसमें तो रटना ही पड़ेगा। बताओ के ई कितना है? पॉइंट माइनस कुछ करते थे, ग्रोथ, ग्रोथ का फॉर्मूला क्या था? बी कितना है? पॉइंट सेवन फाइव और आर कितना है? पॉइंट टू जीरो कितना? वन सेवेंटी फाइव, मेरे पास तो बुक है। One seventy five correct answer. Fifty eight point three three ये होना चाहिए स्पीड, फोर्टी थ्री पॉइंट सेवन। निकालो फटाफट से। थर्टी फाइव आ रहा है, हो सकता है मैंने गलत आंसर लिख लिया। हाँ मेरे इस बुक में तो fifty eight point three three लिखा है, पर इनका कहना है थर्टी फाइव, तो हो सकता है थर्टी। आज के बाद किसी बच्चे का एक डाउट आया था कि सर ये लिखते हैं हम डी वन, नीचे क्या लिखते हैं के ई माइनस जी। सर सपोज जी है सात परसेंट और के ई पाँच परसेंट आया तो कैसे करेंगे? तो सिंपल सी बात है, एक एजम्पशन लिखा हुआ है कि कभी भी ग्रोथ रेट कम रहेगा के ई से, कम ही होना चाहिए। के ई कैसे निकालते याद करो, D one P zero, D one P zero plus G. तो यार डिविडेंड का तो आप कैसे, वो तो उस जुड़ता है तो हमेशा के ई ज़्यादा ही रहेगा, कॉमन सेंस है। पर फिर भी घुमाने के लिए बोल दिया, घुमाने लिखा है, लिखा है बुक में कि के ई ऑलवेज मोर देन किससे रहेगा, ग्रोथ से, होना ही चाहिए।
ठीक है, तो मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन हो गया सबका। क्वेश्चन नंबर थर्टी आईसीएआई का फेवरेट क्वेश्चन, हर दो अटेम्प्ट में चिपकाता है, पाँच नंबर दे देता है। बोले ठीक है छोटे छोटे बच्चे पास कर देता हूँ, फाइनल में मिलेंगे। ये आपका एल डी आर हो गया। आ, क्या ये आईसीएआई का क्वेश्चन है? यस। कौन सा क्वेश्चन है? टी वाई के टी। क्या मांगा है आपसे? पी जीरो किसके हिसाब से? वॉल्टर के हिसाब से। और किसके हिसाब से? गॉर्डन। बोलता जब कर रहा है तो पूरा ही कर लेते हैं, ठीक है। वॉल्टर पता है ना, कुछ होता था D plus E minus EPS कितना दिया? दस। डिविडेंड पर शेयर छः। बताओ डिविडेंड कितना दे रहा है? साठ परसेंट। रिटेंशन कितना कर रहे हैं? चालीस।
आठ के चालीस की।
<laughs> ये बताओ यहाँ कितना है? था दस। डिविडेंड कितना? छः। छः मतलब डिविडेंड पे आउट रेशियो कितना है? साठ। तो रिटेंशन कितना होना चाहिए? चालीस। लिखा कितना है? क्या ये गलत लिखा है? हाँ, तो करो चालीस। ठीक है, यहाँ तक काट के बुक में ठीक कर लेना। के ई दिया है ट्वेंटी परसेंट, are दिया है ट्वेंटी फाइव परसेंट। आपको निकालना पी जीरो वॉल्टर के हिसाब से और गॉर्डन के हिसाब से। एक आंसर है मेरे पास फिफ्टी फाइव और एक आंसर है साठ। Fifty five correct answer. हाँ,
ने दिया।
वॉल्टर फॉर्मूला से करना है ना, वॉल्टर फिर वही बात आ गई ना। इनका कहना है यार वॉल्टर तो ऐसा बोलता था, चलो उसके हिसाब से करते। फिफ्टी फाइव और इसके हिसाब से साठ। चलो जी आगे चल रहे हैं। क्या ये क्वेश्चन देखा देखा लगा? Twenty nine homework.
नहीं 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 नहीं, घर में करना भाई, होमवर्क है इसमें क्या करने वाली कोई बात ही नहीं। नौ रुपये थोड़ा फिगर विगर अलग है ना यार, थोड़ा करोगे प्रैक्टिस मजा आएगा। जो आसान है वो हम करना नहीं चाहते, जो मुश्किल है वो बनते नहीं। हाँ अब आया क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33, हिम्मत दिखाना पड़ेगा। The firm had been paid शब्द लिखा हुआ है, D zero, dividend at rupees two per share last year, D zero है ये तो यार दो दो से। और ग्रोथ रेट कितना दिया भाई, पाँच percent per annum. Determine the estimated market price of equity share if the growth rate जो पाँच परसेंट की जगह कितना हो जाए आठ परसेंट, तो ग्रोथ रेट आठ परसेंट की प्रा-, लेकर प्राइस निकालना है। और ग्रोथ रेट घट के कितना हो जाए तीन परसेंट, तो ग्रोथ रेट तीन परसेंट के हिसाब से आप प्राइस निकाल लेना। क्या केई दिया हुआ है, find out the present value, present price मतलब क्या निकालना है पी जीरो, और ये क्या दिया है require rate K, require rate of return on equity investor K, ओह retention ratio नहीं दिया,
अच्छा सॉरी जी दिया है।
किससे करना है,
गॉर्डन से होगा ना।
रिटेंशन भी लगता है।
जी जी दिया है ना।
अगर ग्रोथ दिया है, अगर ग्रोथ दिया है ना, ग्रोथ दिया है ना शब्द, तो गॉर्डन ही लगेगा, उसी का नाम है डिविडेंड ग्रोथ मॉडल। 28.80। आपको बस ग्रोथ रेट बढ़ के आठ परसेंट हो जाए तो, और फिर क्या था ग्रोथ रेट कितना हो जाए तीन परसेंट हो जाए, तो पी जीरो कितना आ जाएगा देख लेते, टू वन पॉइंट क्या आ जाएगा zero three, point one five five minus point zero three, rupees sixteen point four eight. ठीक हो गया। पाँच नंबर का आया था और कब आया था जनवरी 2021 में। और पाँच नंबर के क्वेश्चन के लिए हमारे पास नौ मिनट का टाइम होता है। साथ में करते एक बार पढ़ लेते साथ में, क्योंकि थोड़ी उम्मीद कम है आप लोगों से। ये क्वेश्चन तो देखा देखा लग रहा है, है ना, तो होमवर्क दे दूं क्या?
होमवर्क, होमवर्क पढ़ के देखते हैं। अर्निंग दिया है, नंबर ऑफ शेयर्स दिया है, डिविडेंड दिया है, हाँ, के दिया है, आर दिया है, रिटेंशन रेशियो दिया है। सर होमवर्क मैंने पहले ही बताया, इंस्टीट्यूट का फेवरेट क्वेश्चन है, देता है उठाकर। मई 2019। ओहो, calculate the market price, EPS है, डिविडेंड पर शेयर, ये तो यार रिपीट ही है, ये तो कट कर देते हैं, कट, ये तो बनाया हमने। क्वेश्चन नंबर 32 एक बार देखें, याद रखना इस बार प्रॉफिट बिफोर टैक्स दिया है 2.4 और आपको टैक्स रेट 40%, टैक्स रेट माइनस कर देंगे, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ जाएगा। नंबर ऑफ शेयर्स है 50 लाख, रिटेंशन रेशियो दिया है, इक्विटी कैपिटलाइजेशन का मतलब के ही दिया है, रेट ऑफ रिटर्न ऑन मतलब आर दिया है, और आपको किसके हिसाब से काम करना है, गॉर्डन कर रहे हो, हाँ। और ये भी 5 नंबर का 9 मिनट का टाइम है, ठीक। मेरी ज़रूरत है आपको, मतलब मैं बनाऊं, ओके ना, डिविडेंड पर शेयर उसको डी वन मान के करेंगे। अभी तक हम ये जब भी डिविडेंड पे आउट रेशियो दिया है ना तो हम डी वन लेते हैं। पहले बताओ प्रॉफिट बिफोर टैक्स है 2.5 करोड़, टैक्स माइनस
One point five.
1.5 C R, EPS बोलो 3, डिविडेंड पे आउट रेशियो कितना है 60%, 60%, 60% तो 3 रुपए का 60%, 1.8, इसको डी वन लेना बस मैं ये क्या। कितना आंसर 30, 30 रुपए सभी का, तो फाइनल आंसर है 30 रुपए।
क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, आ, हमारे मॉड्यूल का क्वेश्चन है टी वाई के सिक्स। इसको जल्दबाजी में हम नहीं कर सकते क्योंकि इसमें कुछ समस्या है इस क्वेश्चन। इन मई दो हज़ार बीस shares of R T limited was sold चौदह सौ साठ रुपये पर शेयर। क्या चीज़ है भाई? शेयर प्राइस। वैसे तो पी जीरो अलग होता पर कुछ नहीं दिया तो हमको इसी को पी जीरो लेना पड़ेगा। ठीक, थ्योरेटिकल प्राइस अलग होता है। Long term earning growth, growth rate भी दे दिया, कितना दिया? Seven point five percent. It is anticipated R T limited is expected to pay, मतलब डी वन कितना? बीस रुपए। डी वन मालूम है, पी जीरो मालूम है, जी भी मालूम है। Calculate the rate of return investor can expect to earn assuming dividend are expected to grow with earning साढ़े सात percent per annum in perpetuity. क्या मांग रहा है? यही पक्का। कल इसी पे हमारी बहस हुई थी, रेट ऑफ रिटर्न बोला तो हमको आर लग रहा था, लेकिन बात किसकी है? इन्वेस्टर की, मतलब के ई। चलो पहला नंबर पे के ई निकलते हैं, सब चीज तो पता है। फॉर्मूला क्या है? वन, तो डी वन कितना है यार? बीस रुपए, और P zero one four six zero, और growth point zero seven five, eight point eight, eight point eight six. Question number thirty nine, eight point nine seven है इसमें, एट पॉइंट, ठीक है।
Twenty divided by one four six zero plus point zero seven five, ठीक है, एट पॉइंट एट सिक्स। अब सुनो, बहुत प्रॉब्लम है पॉइंट नंबर टू में। आईसीएआई ने जो सॉल्व कर रखा है वो गलत कर रखा है और हम गलत ही करेंगे, ठीक है, मतलब लॉजिक नहीं है पर चलो पढ़ते हैं। It is expected that R T limited will earn ten percent. R T limited मतलब बात किसकी हो रही? कंपनी, मतलब सर ये तो आर हो गया, आर एंड रिटर्न अर्निंग, ठीक है, एंड शेल रिटर्न, और कितना परसेंट रिटर्न, इसको क्या बोल सकता हूँ, बी, बी है ये, आर है ये, क्या ग्रोथ रेट चेंज हो जाएगा हंड्रेड परसेंट? ग्रोथ रेट कितना हो जाएगा, B into R, B into R करो कितना आ रहा है, पॉइंट जीरो सिक्स, मतलब छह प्रतिशत, ठीक है। तो बताइए इसकी वजह से ग्रोथ रेट में चेंज हंड्रेड परसेंट होगा, तो बोले ग्रोथ रेट निकालिए और फिर से क्या निकालिए, के, बस। तो चलो ग्रोथ रेट निकालते हैं। अभी हमने बनाया कहाँ बेटे कुछ। पॉइंट नंबर टू, हमसे क्या मांगा है, ग्रोथ रेट एंड के। तो सबसे पहले ग्रोथ रेट निकाल, सिंपल है, बी इंटू आर, तो बी कितना है पॉइंट सिक्स, नहीं सिक्स होगा ना यार, और पॉइंट ये आ गया point zero six, that is six percent. अगर मैं होता डी वन में कोई चेंज होगा कि नहीं, नहीं होगा। मैंने पहले लेक्चर में ही बताया था, D one growth rate past, D one का मतलब होता है फ्यूचर का, जो दे दिया उसने, D one divided by K E minus G. अब डी वन कितना दिया है जरा बताना, बीस रुपए, बीस डिवाइडेड बाय के ई क्या लोगे, के ई निकालना है तो पी जीरो तो हमको मालूम है, तो D one divided by P zero, growth कितना ले लोगे, छह परसेंट। मैं होता तो मैं ऐसे ही करवाता। अब आईसीएआई इस क्वेश्चन में खेल खेला है, पर इस क्वेश्चन में मैं करवाऊंगा तो आप बाकी क्वेश्चन पे ऑब्जेक्शन ले लोगे कि सर उसमें ऐसा क्यों नहीं करवाया, तो ये क्वेश्चन गलत है, रटना पड़ेगा। सर करवाया क्या है ये बताओ। आप सुनो, उन्होंने दिमाग चलाया, ध्यान से समझना। उनका कहना है यार ग्रोथ पहले कितना था, अब ध्यान से पहले सुन लेना, पहले यहाँ रफली करवा रहा हूँ, कितना था सेवन पॉइंट फाइव, और ग्रोथ का फॉर्मूला क्या होता है, बी इंटू are, तो ग्रोथ था point zero seven five, agree. B का तो नहीं मालूम पर आर तो हमको मालूम है कितने परसेंट है, दस, क्या बी निकल सकता है? पहले बी, पहले का बी पॉइंट सेवन फाइव मतलब कितना परसेंट? पचहत्तर परसेंट। उनका कहना है यार रिटर्न कितना कर रहे थे हम लोग? पचहत्तर परसेंट। और हमको डिविडेंड मालूम, मतलब डिविडेंड कितना दे रहे थे हम लोग? पच्चीस परसेंट। और डिविडेंड कितना दिया है जरा देखो क्वेश्चन में, पिछला डिविडेंड तो दिया है बीस, तो बीस रुपए किसके बराबर है? तो अर्निंग निकल सकता है क्या? अर्निंग कितना निकला? अस्सी। पर अब तो रिटर्न कर रहा है साठ, मतलब ये डिविडेंड कितना दे रहे होगे? चालीस। तो अस्सी का चालीस परसेंट कितना? तो उन्होंने फ-, ऐसा किया thirty two divided by price कितना है वन फोर सिक्स जीरो और ग्रोथ लिया है छः परसेंट। अगर डी वन दिया है भाइयों तो हमको डी वन में चेंज करना ही नहीं होता है, और इस क्वेश्चन में इंस्टीट्यूट ने चेंज करवाया है। सर क्या क्या बोले जरा फिर से बात करेंगे क्या? फिर से लिखवा रहा हूँ ना मैं तो, अभी तक टोटली गलत है, टोटली गलत, रटना पड़ेगा, ठीक है। और फाइनल में आप आओगे या फिर आप जब फाइनल में होगे, आप कहीं से भी क्लास ले रहे होगे और यही क्वेश्चन फाइनल में मिलेगा, और फाइनल में आप ऐसा करोगे तो आपसे बोला जाएगा किस टीचर ने ऐसा पढ़ाया आपको, मेरा नाम मत लेना, ठीक है। <laughs> पर ये इंस्टीट्यूट का हमको ऐसे ही करना पड़ेगा। तो भी मैं बोलूँगा कि किस टीचर ने पढ़ा दिया आपको ऐसा। <laughs> चलो तो चलो काम कर रहे हैं जैसा इंस्टीट्यूट ने किया बहुत प्यार से। क्या क्या कहाँ से चले थे यार?
जी।
तो हाँ, ओल्ड ग्रोथ रेट, ओल्ड जबरदस्ती टाइम पास करवाया, कितना? साढ़े सात परसेंट। और ग्रोथ रेट का फॉर्मूला था P into R. Growth rate हमको मालूम है point zero seven five, P हमको नहीं मालूम और आर तो सेम ही रहता है, उस हिसाब से बी आ गया पचहत्तर परसेंट, उस हिसाब से old dividend pay out ratio आ गया कितना पच्चीस परसेंट, तो ईपीएस आ गया कितना दिया था यार डिविडेंड ट्वेंटी, जो कि कितने परसेंट के बराबर फाइव।
तो अब new dividend pay out ratio कितना है? फोर्टी परसेंट। तो डी वन अस्सी का साठ परसेंट कितना आ गया? Thirty two. इन लोगों ने हाँ कैसे बोला? <laughs> अस्सी का फोर्टी परसेंट थर्टी टू। मैंने कल मजाक में बोला था कि हाँ हाँ बोलते रहना, उसको सीरियसली ले। पी जीरो पी जीरो ने क्या निकालना? K E, K E is equal to D one P zero plus G thirty two. P zero कितना है? वन फोर सिक्स जीरो और जी कितना? आंसर। तो भाई ये क्वेश्चन याद करने वाला है, इसको तो लास्ट में देख के चले जाना। पर दिक्कत क्या है मालूम है? बहुत सारे फाइनल में ऐसे क्वेश्चन है, पुराने मेरे वीडियो यूट्यूब में डले हुए हैं कि मैं जब बोलता हूँ तो मैं बोलता हूँ कि यार ये मेरी नज़रों में गलत है, पर हमको किसके हिसाब से करना है? आईसीए। भाई जब बच्चे करते हैं ना आईसीए वो काट देता, बोलते नहीं ऐसे, ये तो लॉजिकली ऐसे होना चाहिए था। सुनो सुनो सुनो, अभी भी सुन लो, मतलब हम तो आईसीआई का रट्टा मार लेते, घोल के पी लेते कि ठीक है रट लेंगे, तो वो बाद में बदल जाता है, बोलता नहीं नहीं उसको छोड़ो, उससे तो हम पेपर चेक ही नहीं करते, वो गलत था। लॉजिक तो ये है, भगवान ना करे आपने ये जमाने भर का करके आया तो ये तो गलत है, कौन बोला, काटो, काट देगा, जीरो नंबर देगा फिर।
अल्टरनेट।
हाँ, क्योंकि एक मिनट लग रहा है आपको, तो इसमें करना क्या था लॉजिकली क्या है, डी वन में कोई चेंज नहीं होता, मतलब डी वन कितने का कितना रहेगा, बीस। हमारा के ई ऑलरेडी कितना, नहीं पी जीरो दिया है कितना, वन फोर सिक्स जीरो, और ग्रोथ कितना पॉइंट जीरो, कुछ भी नहीं करना था, सेवन पॉइंट थ्री लॉजिकली है। बाकी बच्चे अलग बात है कि जस्टिफाई कर देते हैं हर आंसर को। It means किसी ज़माने में ना सी ए सी पी टी होता था, ये स्कैनर रहता था, स्कैनर में आंसर दिए होते थे और, और आंसर दिए होते थे, साइड में आंसर दिए होते थे और आंसर मिसप्रिंट रहता था, बाई चांस मिसप्रिंट रहता था, पर बच्चे गलत आंसर को भी अगर स्कैनर में डी दिया है ना तो वो डी निकाल देंगे, पता नहीं कैसे करोगे, प्लस माइनस पर डी देखो सर हमारा तो आ रहा है, भैया गलत है वो कैसे आ रहा है समझ। तो बच्चे ना ये कहेंगे नहीं सही तो किया इंस्टीट्यूट ने, कौन सा गलत किया, ऐसे ही होना चाहिए, गलत है भाई गलत। मुझे नहीं मालूम कि कितना टाइम बैठ, ओहो, मल्टी एक टॉपिक लिखोगे ग्रोथ मॉडल में ही, मल्टीपल ग्रोथ, ये बहुत ज़्यादा डिटेल में है, सीए फाइनल में एक टॉपिक है सिक्योरिटी वैल्यूएशन, उसमें। अब ध्यान, सिक्योरिटी वैल्यूएशन में पढ़ाने जा रहा हूँ, दो तीन चार क्वेश्चन हैं इसके। पहला है कि मैं किसी कंपनी के शेयर खरीदने का सोच रहा हूँ और उसकी मार्केट में जो प्राइस दिख रही है ना वो है फोर्टी सिक्स रुपीज़, फोर्टी सिक्स रुपये में शेयर मिल रहा है, खरीदना चाहिए कि नहीं? ऑप्शन सब नहीं, बस फोर्टी सिक्स है ये पता है। सर कौन सी कंपनी के, जिस भी कंपनी का मैं शेयर खरीदना चाहता हूँ, तो मैं तो ये सोचूँगा ना कि अगर मैं इस शेयर को खरीदूँगा तो मुझे क्या फ़ायदा है, सर डिविडेंड मिलेगा, क्या अनुमान लगा सकते हो कि कितना मिलेगा? एक शब्द होता था आपका जब आप इलेवन ट्वेल्थ में थे, स्क्रैप वैल्यू, मतलब दस साल तो दस साल बाद का आप अनुमान लगा सकते हो, तो ये तो दो चार साल का तो अनुमान लगा ही सकते हो कैसे। स्क्रैप वैल्यू तो वैसे ही डिविडेंड कितना मिलेगा, अगर मैं बता दूँ कि ये मेरा अनुमान है कि इतना इतना डिविडेंड मिलेगा और इतने का शेयर बिक जाएगा, तो क्या आप प्रेजेंट वैल्यू निकाल सकते हो? हाँ सर, मुझे कुछ नहीं करना, मुझे फ्यूचर में जो मिलेगा उसका प्रेजेंट वैल्यू ही निकालना है। ठीक है, तो शेयर कितने का है? फोर्टी सिक्स। तो मेरा अनुमान है कि पहले साल मुझे लिखते जाना मेरे साथ, पहले साल डिविडेंड जो मिलेगा, अच्छा डी जीरो, डी जीरो भी बता देता हूँ सर, डी जीरो कितना है? डी जीरो है सात रुपये।
और पहले साल और दूसरे साल दस परसेंट ग्रो होगा। यहाँ से यहाँ तक दस परसेंट ग्रो होगा, यहाँ से यहाँ तक दस परसेंट ग्रो होगा। ऊपर ग्रो लिखा, जी ग्रोथ रेट लिखा दस परसेंट दस परसेंट। तो बताओ पहले साल का डिविडेंड कितना आएगा? सेवन पॉइंट सेवन जीरो, ठीक है। दूसरे साल डिविडेंड कितना मिलेगा? एट पॉइंट फोर सेवन, ठीक है यहाँ तक। और बता रहा हूँ मैं, और कौन सा साल बचा? तीसरा साल और चौथा साल। और फिर मैं बोल रहा हूँ यहाँ बारह परसेंट बारह परसेंट का ग्रो हो जाएगा।
Nine point four eight.
आ, दो डिजिट लेते हैं ना, nine point four eight, ten point six two, ten point six two, ठीक है यहाँ तक। पहले दो साल कितने परसेंट का ग्रोथ है? दस, फिर उसके बाद बारह। जनरली ये होता है कि जैसे बिजनेस स्टार्ट होता है ना तो खूब शुरू में एबनॉर्मल ग्रोथ होता है, खूब चलता है जबरदस्त, पर कहीं ना कहीं यार जैसे रायपुर में मोमोज का भी मैंने देखा और एक बड़ा पाव भी आया था, गोली बड़ा पाव ऐसा कुछ आया था कॉन्सेप्ट, खत्म, अभी कुछ और चल रहा है। तो शुरू में ग्रोथ जबरदस्त होता है, उसके बाद यार कस्टमर तो लिमिटेड है, उसके बाद तो स्टेब्लिश हो जाएगा ग्रोथ रेट। आप खुद समझिए, ऐसा भी नहीं कि बढ़ती जाएगा बढ़ती जाएगा, एक लिमिट के बाद तो कहीं ना कहीं तो रुकना पड़ेगा। तो इसके बाद चार साल बाद हम खूब कमाएंगे और चार साल के बाद कंपनी थोड़ा सा स्टेबल हो जाएगी और एक परपेचुअल ग्रोथ हो जाएगा। और हमारा ये मानना कितने साल हो चुके हैं? चार। इसके बाद ग्रोथ रेट चार साल बाद परपेचुअल हो जाएगा और कितना परसेंट? पांच परसेंट पर एनम परपेचुअल। जब भी सुनना ध्यान से, जब भी ग्रोथ रेट परपेचुअल हो जाता है ना तो एक फॉर्मूला लगता है, याद करो। आ, आ, जब भी आप कर रहे थे तो आप एक पी जीरो का फॉर्मूला लगा रहे थे ना, पी जीरो का फॉर्मूला क्या निकल लगा रहे थे? D one divided by K E minus G, ऐसा कुछ करते थे। आप ये बोलते थे यार एक साल के बाद से ग्रोथ रेट क्या रहेगा? परपेचुअल, इसलिए आप क्या निकालते थे? P zero. पर क्या यहाँ परपेचुअल था शुरू से? नहीं। कौन से साल से परपेचुअल हो रहा है? फोर्थ ईयर के बाद से। तो जब से परपेचुअल होगा उसके पहले का प्राइस निकलता है, याद करो। तो बोलो यहाँ क्या निकलेगा?
पी फोर, क्योंकि यहाँ के बाद से परपेचुअल हो गया तो आपको पी फोर निकालना पड़ेगा। और पी फोर का फॉर्मूला बोलो, पी फाइव के ई माइनस जी। इस टाइप का एक क्वेश्चन किया था हम लोगों ने रियलाइज्ड यील्ड मेथड करके। डी फोर का, पी फोर का फॉर्मूला क्या है? D five K E minus G. चलो तो बताओ पी फोर कितना आएगा, डी फाइव बताइए, ये कैसे निकल रहा है? ये तो मालूम है, ये डी वन है, ये डी टू है, ये डी थ्री है, ये डी फोर है। तो डी फोर कितना है? टेन पॉइंट सिक्स टू। इसके बाद ग्रोथ रेट कितना है? मतलब वन पॉइंट जीरो फाइव, ठीक, डिवाइडेड बाय के ई कितना है? नहीं दिया मैंने, ऐसा बोलो ना। अच्छा है, अभी कुछ ना कुछ तो बोल ही देते हैं, ठीक है? दिया ही नहीं है के लेना पंद्रह परसेंट, ठीक है, पंद्रह परसेंट नहीं, कुछ ना कुछ तो जुगाड़ लगाते हैं आप परसेंटेज का। Zero point one five minus point zero five, P four आ गया ट्रिपल वन पॉइंट आया बेटे, ट्रिपल वन पॉइंट फाइव, ठीक है। अब अगर मैं शेयर खरीद रहा हूँ, बिल्कुल ध्यान से समझना, अगर मैं शेयर खरीद रहा हूँ तो पहले साल डिविडेंड मिलेगा, हाँ, दूसरे साल हाँ, तीसरे साल हाँ, चौथे साल हाँ। और ये क्या चीज है? किस चीज का? पांचवें साल से जो डिविडेंड मिलेगा परपेचुअल, उसका प्रेजेंट वैल्यू है ना। इसमें जुड़ा हुआ है कौन से साल से डिविडेंड जुड़ा हुआ है? फिफ्थ ईयर्स का डिविडेंड पूरा जुड़ा हुआ है। बताओ ये कब का डिविडेंड है? पहले साल का, ये कब मिलेगा? दूसरे साल, ये कब? तीसरे साल, और ये कब? चौथे साल। और इसमें कौन से साल से डिविडेंड जुड़ा हुआ है? पांचवें साल से। और प्रेजेंट वैल्यू होता क्या है? कुछ नहीं है, जो भी फ्यूचर में मिलेगा उसका डिस्काउंटिंग ही करना है। तो बताओ क्या आप डिस्काउंटिंग कर सकते हो? इट मीन्स इसको किससे करोगे? पंद्रह परसेंट से डिस्काउंटिंग करो तो seven point seven zero divided by क्या करोगे? One point one five power one. ये कब मिलेगा? दूसरे साल। याद करो एनपीवी पीवीसीआई निकालते थे। ये कब मिलेगा? तीसरे साल। ये कब मिलेगा? चौथे साल। और ये भी कब तक आ गया? चौथे साल।
पहले साल से डिस्काउंटिंग, ये दूसरे साल से, इसको अच्छे से लिखवाऊँगा, अच्छे से लिखवाऊँगा। ये तीसरे साल, ये चौथे साल और ये भी चौथे साल। मुझे पी जीरो निकालना है। चलो काम करो मेरे साथ। कहाँ तक कैसे कैसे लिखे हो, क्या ये सब लिखे हो, एक दो तीन चार, क्या ये लिखे हो? इसको लिख लो पहले, पी फोर करके लिख लो। ग्रोथ रेट मैंने कितना परसेंट बोला था? ये आपके लेवल का होना ही नहीं चाहिए और है भी नहीं है, पर पता नहीं इंस्टीट्यूट एक क्वेश्चन चिपका देता प्यार से, तो वो, वो करवाना पड़ रहा है मुझे। एक दो क्वेश्चन करवाऊँगा ना, हो जाएगा प्रैक्टिस। हाँ डिस्काउंटिंग करना पड़ेगा, होता है ना यार। मैं अगर ऐसे बोलता आपसे, सुनो, पहले साल इतना पैसा आएगा, दूसरे साल इतना आएगा, तीसरे साल इतना आएगा, चौथे साल इतना आएगा और चौथे साल में मैं पे-, शेयर भेज दूँगा। अगर मैं बोलता शेयर भेज दूँगा तो पक्का फिर आप लेते। आप कैपिटल वेस्टिंग में इसको टर्मिनल वैल्यू बोलते थे, वो इसी टाइप का ये टर्मिनल वैल्यू ही। हाँ तो चलो पी जीरो, इसको मैं प्रॉपर टेबल के साथ भी करवाऊँगा। पहले पी जीरो लिखिए, पी जीरो इज इक्वल टू सात रुपए डिवाइड क्या करोगे, one point one five power one, सात रुपए नहीं आएगा यार, Seven point seven zero plus eight point four seven divided by one point one five power two, फिर कितना nine point four eight divided by one point one five power three, ten point six two divided by one point one five power four plus triple one point five zero divided by one point one five power five मत कर देना गलती से, वो eighty nine point one five, eighty nine point one five.
Seven point seven.
इसको इंट्रिंसिक वैल्यू भी बोला जाता है। इंट्रिंसिक वैल्यू कभी नाम सुना है ना इंट्र चलो इस ये तो अच्छी बात है कि आप लोगों ने ऑब्जेक्शन नहीं लिया। लास्ट बैच के बच्चों ने इंट्रिंसिक वैल्यू बोला तो ऑब्जेक्शन ले लिया था, बोले सर हम तो पढ़ते थे assets minus outside liability divided by number of shares. <laughs> और उन्होंने कहा था कि ये ना हमने अमलगमेशन में पढ़ा था। बोलो अगर मैं शेयर खरीदता हूँ तो मुझे कितना मिलेगा? 89 पॉइंट शेयर आज कितने का बिक रहा है? अंडर प्राइस की ओवर प्राइस? सस्ता है कि महँगा? खरीदना है कि नहीं खरीदना है? हाँ तो मतलब सस्ता है ना। <laughs> वाह ये उल्टा वो समझ में आता है हमको। <laughs> खरीदना सर सस्ता है, ऐसा नहीं, ऐसे नहीं बता सकते, सस्ता है, अंडर प्राइस है, इसलिए हमको इसे खरीदना चाहिए, ठीक है। अब इसको यार सर प्रेजेंटेशन कैसे करेंगे, ये तो हमको नहीं समझ रहा तो चेक करेगा उसको क्या समझेगा, तो पहले प्रेजेंटेशन देख लेते हैं, ठीक। पता नहीं मेरा दिल कर रहा है ये आएगा, लिखोगे एग्जाम ई जीरो प्रॉपर करेंगे अब क्वेश्चन को। Rupees eight, growth rate ten percent per annum for four years, चार साल तक कितना रहेगा? दस परसेंट, दस percent, six percent per annum perpetual after four years, K twelve percent per annum, P zero question mark. अगर अगले साल से ही परपेचुअल होता ना तो सीधा फॉर्मूला लगाते D one divided by K E minus G, पर परपेचुअल कब से हो रहा तो हमको उस वही फॉर्मूला लग सकता है, हमको क्या निकालना पड़ेगा? P four. पर मैंने कहा कि प्रॉपर करेंगे इस क्वेश्चन को, तो चलो टेबल बनाते हैं। टेबल कैसे बनेगा? सबसे पहले आ जाएगा ईयर, फिर कैश फ्लो, फिर प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर और अमाउंट सीधा।
Year cash flow present amount. कितना साल है? चार पाँच साल है ना। सर यहाँ जाएगा ईयर कैश फ्लोस कितने परसेंट से डिस्काउंटिंग करना, के ही दिया है बारह परसेंट और प्रेजेंट वैल्यू बताओ पहले क्या मिलेगा डिविडेंड फर्स्ट ईयर में, फर्स्ट ईयर का डिविडेंड ये कैसे आया? Eight into one point one zero कितना आ गया? Eight point eight zero. Second year का eight, eight into one point one zero, power two कर दूँ नाइन पॉइंट सिक्स एट, तीसरे साल dividend ten point, fourth year eleven point, चार साल बाद तो परपेचुअल है तो मैं यहाँ ऐसे ईयर करके यहाँ पी फोर लिख देता हूँ और पी फोर यहाँ आपको यहाँ नहीं निकाल सकते, आपको कहीं ना कहीं वर्किंग नोट बनाना पड़ेगा। फॉर्मूला क्या बनेगा? D five divided by K E minus G, D five eleven point seven one, one point zero six, K E कितना है पॉइंट, ठीक आ गया two zero two zero six point eight seven. ये वर्किंग नोट नंबर वन से बना लिया। अब क्योंकि यार डिवाइड वाले से कर नहीं रहे तो फैक्टर चाहिए हमको। Eight nine three seven nine seven seven one two six three six six three six.
Intrinsic value. बहुत सोचा पढ़ाऊं कि नहीं पढ़ाऊं, फिर सोचा पढ़ा देता हूँ, क्यों छोड़ो, संभाल लोगे, मुझे पूरी उम्मीद थी आप लोगों को देखकर ऐसा लग गया। हम्म। क्वेश्चन नंबर 27 देखा, मल्टीनेशनल कंपनी, ठीक है, करंट मार्केट प्राइस पर शेयर, अभी प्राइस क्या चल रहा है? 2185। ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर 2021 the company paid शब्द लिखा है डी जीरो, और ग्रोथ रेट कितना है? 12% पर एनम, कितने साल तक? चार। और उसके बाद कितना है? पाँच पर, पाँच परसेंट परपेचुअल, और शेयर होल्डर मतलब के ही कितना दिया है? 18%। तो 4 साल तक डिविडेंड आ जाएगा, और एक निकालना पड़ेगा हमको पी फोर। तो सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा? इंट्रिंसिक वैल्यू। फैक्टर की बात करना, पहले साल, दूसरा साल, तीसरा साल, चौथा साल, उसके बाद चौथा साल। पर इंस्टीट्यूट को मालूम था यहाँ बच्चा गलती करेगा, वो पांचवा भी चिपका दिया, जो जोश में कर लो, मतलब ये जानबूझ के फेल करने का तरीका है। तो क्या निकालना है आपको? मतलब पी जीरो। बच्चे जोश जोश में यहाँ पी जीरो बोल देते इसको। 215, ये क्या है? इसी से तो कंपैरिजन करना है, इसी से करना है। ये एक्चुअल प्राइस है, और वो जो पी जीरो निकालते हैं ना आप डी वन, वो होता है थियोरेटिकल प्राइस। वो इससे कंपैरिजन इसका करेंगे और फिर बताएँगे कि शेयर ओवर प्राइस है कि अंडर प्राइस है। पहले निकालो ना, तभी तो मजा आएगा। ओवर प्राइस अंडर प्राइस में भी तो देख। टेबल बना के करोगे तो ज्यादा अच्छा है।
अगर मैं स्कैनर पे विश्वास करूँ तो ये आ रहा है वन फोर ज़ीरो एट के आसपास आसपास। One four zero eight point two seven इसमें लिखा हुआ। गलत है? फिर आप सही हो, ये गलत हो सकता है। अच्छा, जो डी फाइव आया था उसको सीधा पी फोर लेकर निपटा दिए वो। हाँ होता है। हाँ, वन सेवन सेवन नाइन आया है पी फोर। चलेगा चलेगा। शेयर सस्ता है कि महँगा? एक्चुअल प्राइस ज़्यादा है तो शेयर इज ओवर प्राइस। ठीक, तो लिखवाओगे क्या? हाँ लिखवा। Since actual price 2185 is more than intrinsic value 1408.27, hence share is overpriced.
क्या क्वेश्चन था ये पढ़ना। अच्छा ब्रेक में है अभी दस मिनट का टाइम, दस मिनट में हम बहुत कुछ कर जाएँगे। Intrinsic value I V zero बोलते हो, जब बड़े हो जाओगे तो ये बोलोगे आई वी जीरो। फाइनल का कोई टॉपिक आता है ना तो थोड़ा सा अच्छा लगता है यार, हमारा वाला कुछ है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट एक बार रीड कर रहे हैं। डिविडेंड का ग्रोथ रेट कितना दिया है, कितने साल तक? दो साल। उसके बाद कितना परसेंट? पाँच परसेंट परपेचुअल, कुछ नहीं बोला तो उसके बाद तो कुछ दिया ही नहीं है। तो शुरू में दो साल तक कितने परसेंट ग्रो होगा? पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, और फिर कितना ग्रो होगा? पाँच परसेंट। डिविडेंड कितना है? डी जीरो, और रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न कितना है? बारह परसेंट। के ई आपको क्या निकालना है? P zero. जरा बताना पहले साल का डिविडेंड कितना आएगा? दो रुपए है और पच्चीस परसेंट का ग्रोथ, पहले साल का डिविडेंड ढाई रुपए, दूसरे साल का डिविडेंड थ्री पॉइंट वन टू। तो ये क्या निकला आपका? डी वन डी टू, और उसके बाद क्या निकालना है? पी टू। और पी टू कैसे निकालेंगे? D three divided by K E minus G. Simple है ये वाला, वैसे मुझे बनाना चाहिए, मैं तो बता रहा हूँ कि कैसे करना है, बस क्या एक्स्ट्रा दिमाग कैसे चला था वो मैं बता रहा हूँ। अ, ये जो दो रुपए इसको कितने परसेंट से बढ़ाया? पच्चीस परसेंट से। कैसे बढ़ाते हो पता है ना? टू प्लस पच्चीस परसेंट, सीधा टू प्लस पच्चीस परसेंट, ठीक है। फिर कितने परसेंट से बढ़ाया? पच्चीस प्लस पच्चीस परसेंट, तो कितना आ गया? थ्री पॉइंट वन। फिर क्या करना है? पाँच परसेंट से बच्चे बोलते गिराना है, माइनस पाँच परसेंट कर। भाई नहीं सर, वो उनका कहना सर फॉल लिखा है ना, भाई कहाँ दिमाग चला लेते हो। हाँ ग्रोथ रेट पाँच परसेंट करना, पता लगा उसी को पाँच परसेंट माइनस कर दिया। मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई। सर हम इतना करते ही नहीं, हम ऐसा करते ही नहीं, हम यहाँ से D two one plus G करते हैं, ठीक। होमवर्क।
Question number thirty one, growth rate कितना दिया है, कितने साल तक, उसके बाद current dividend per share, current, current dividend per share, अगर डी जीरो, अगर करंट डिविडेंड दिया है ना तो डी जीरो। होमवर्क भाई साहब ये तो हमारा टी वाई का फाइव है, एक बार देखते हैं, है ना, ये लास्ट है, इसके बाद तो ये ग्रुप परपेचुअल ग्रोथ वाला खत्म, फिर तो एम एम आ जाएगा। ठीक, एक बार पढ़ लेते हैं, इसके बाद ब्रेक लेते हैं। हाँ, पढ़ते हैं आराम से, जल्दबाजी नहीं करते। सौ रुपये क्या है भाई, फेस वैल्यू, और ग्रोथ रेट दिया है पंद्रह परसेंट पर एनम, कितने साल तक, चार साल तक, और उसके बाद कितना है पाँच परसेंट। शेयर होल्डर जो है, शेयर होल्डर उनका एक्सपेक्टेशन कितना है, तो इसको कुछ ना कुछ तो बोलना पड़ेगा, के शेयर होल्डर की बात, के पैड शब्द लिखा है तो समझ गए, डी जीरो कितना एक सौ बीस, और कंपनी के शेयर का प्राइस कितने में ट्रेड हो रहा है शेयर, three one two two. Intrinsic value निकालना है और बताना है कि अंडर प्राइस है कि ओवर प्राइस। याद रखना कि हमारे इंस्टीट्यूट का क्वेश्चन है टी वाई के फाइव, बनाना ही है, बस सवाल है कि यहाँ बनाओगे कि घर जाकर बनाओगे, बना लोगे घर में। इसका आंसर है, छाप कर आया हूं मैं, one zero two two point four two, I C A I का आंसर है, तो मुझे नहीं लगता स्कैनर में गलती हो सकती है, इसमें, इसमें भी होती कॉन्सेप्ट ही गलत कर देते तो कुछ कर नहीं सकते, बाकी आंसर आपका मैच हो जाएगा। ठीक है जी, तो ब्रेक है, चाहो तो ब्रेक में बना सकते हो, पंद्रह मिनट मतलब ठीक बारह बजे मिलेगा। और एम एम करेंगे, लिंटनर करेंगे, ग्राहम एंड रोट करेंगे। नाम में मैं कुछ नहीं रखा है, प्लीज नाम के विषय में मत सोचो। तो ये आंसर गलत है। आंसर करेक्ट वाला कौन सा है, क्या है, वन वन, ये करेक्ट आंसर। चलो तो हमारा कौन कौन सा मॉडल हो गया है, आ, कौन सा थियरी हो गया है, रेलिवेंट, रेलिवेंट डिविडेंड थियरी में रेलिवेंट, अभी लिखने जा रहा है इरेलीवेंट।
इरेलीवेंट। और इरेलीवेंट थियरी बोलती क्या है? Distribution of dividend does not affect the, ये लिखा था शायद यार हमने, does not affect the wealth of shareholder। और इसमें जो पर्सन था उसका नाम क्या था? Tigilani and M M, M M model use करते हैं। एम एम सीधी सी बात बोलता है, भाई आप डिविडेंड दो मत दो, शेयर होल्डर की वेल्थ पर कोई इफेक्ट नहीं। तो बोले हम कैसे माने आप जो बोल रहे हो? बोले हम बता रहे हैं ना। तो वो बोलता चलो वेल्थ निकालना सीखते। तो लिखोगे सबसे पहले फॉलोइंग स्टेप्स। एमएम का अगर क्वेश्चन आता है पूरा कंप्लीट तो कम से कम दस नंबर का क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन के साइज से समझ में आता है, ठीक है, कम से कम दस पूरा कंप्लीट क्वेश्चन आएगा। Following steps are applied to calculate wealth of shareholders. MM का पूरा फोकस डिविडेंड पे है ही नहीं है, उसका कहना है अर्निंग पर। और क्या आप टाइम पास करते हो, परपेचुअल परपेचुअल कहाँ का परपेचुअल, आप जिंदगी भर शेयर, मतलब सो-, छोटा सोचो थोड़ा सा, बहुत बड़ा लंबा टारगेट बनाओ, एक साल का टारगेट बनाओ। चलो एक साल के लिए मैंने शेयर खरीदा, क्या मिलेगा? एक साल का डिविडेंड। और क्या करेंगे हम, एक साल बाद हम शेयर को बेच देंगे, हम एक साल का टारगेट बनाते हैं। तो उन्होंने कहा चलो अब पी जीरो निकालो। सबसे पहले स्टेप नंबर वन, अगर हम एक साल तक ही होल्ड करते हैं, कैलकुलेट price at the end of year one. मतलब मैं किसकी बात कर रहा हूँ, क्या निकालने की? पी वन। और उन्होंने पी वन का फॉर्मूला दिया P zero one plus K E minus D. सोच के बताना, एक साल बाद का प्राइस है, एक साल बाद का डिविडेंड है और एक साल बाद डिस्काउंटिंग करना है और मुझे पी जीरो निकालना है। कैसे निकालोगे? पी वन दिया है, डी वन दिया है, के ई दिया और मुझे पी जीरो निकालना और एक साल के बाद, एक साल बाद का डिविडेंड और एक साल बाद का प्राइस दिया है। सर सिंपल है, जो पी वन है और जो डी वन है उसको डिस्काउंटिंग करना मतलब वन प्लस क्या करना पड़ेगा, के ई इज इक्वल टू क्या जाएगा, पी जीरो। क्या पी जीरो का फॉर्मूला बन सकता, पी वन का फॉर्मूला बन सकता है? P zero one plus K E minus D one, तो पी जीरो का फॉर्मूला बन जाएगा, सॉरी पी वन का, ये पी वन का फॉर्मूला। यार इतना पैसा लगाएँगे उसका फ्यूचर वैल्यू माइनस क्या है, डिविडेंड तो मिल जाएगा। ठीक है, ये समझाऊँगा ये जब तक ना फिगर सामने नहीं आएगी ना तब तक मजा नहीं आएगा। अभी ये स्टेप्स लिख लेते एक बार, फिर बात करेंगे। स्टेप नंबर टू, टोटल तीन स्टेप्स में काम होगा। Calculate number of new equity shares, investment minus return earning. लिखते जाओ, अभी मैं कुछ समझा नहीं रहा हूँ, बस फॉर्मेट बना रहे हैं हम लोग। जो आया इसको बोलेंगे fund required divided by P one, तो जो आएगा उसको बोलेंगे number of new shares. Step number three, Calculate wealth of shareholders. Wealth is equal total number of shares to P1. हाँ, दो था मेरे पास, या तो एग्जाम्पल से करवाऊं जैसे करवाता हूं, या तो मैं सीधा क्वेश्चन उठाऊं, क्योंकि एग्जाम्पल क्वेश्चन सेम ही रहेगा तो क्वेश्चन ही उठा रहा हूं, उसी को आप एग्जाम्पल समझ। और क्वेश्चन नंबर 40 की बात करूं, बिल्कुल अच्छे से करवाऊंगा इस क्वेश्चन को, टेंशन मत। एमएम के नाम से लोग बहुत डरते हैं, पर आप चिंता मत करो, कोशिश रहेगी कि यहाँ एमएम को हम उड़ा दें। एमएम, ठीक है, मैं पढ़ रहा हूँ। डी लिमिटेड के पास क्वेश्चन, बस ये वाला क्वेश्चन अच्छे से कर लो, बाकी क्वेश्चन होमवर्क आप खुद ही ले लोगे। तो 10 लाख इक्विटी शेयर्स है, करंट मार्केट प्राइस कितना है भाई साहब? 150। इसको क्या बोल सकते हैं हम लोग? P zero, P zero. The board of director the company has recommended that आठ रुपए पर शेयर डिविडेंड। बोर्ड ने क्या डा-, अ, क्या कहा आपसे, कितना रुपए डिविडेंड दे सकते हैं हम लोग? आठ रुपए, आठ रुपए पर शेयर, ठीक है। Rate of capitalisation appropriate to the risk class to which the company belong is 12%, मतलब ये सीधी सी बात है, के ई है, ठीक है। क्या आपको डिविडेंड पता है? यस। क्या आपको पी जीरो पता है? यस। क्या आपको के ई पता है? यस। कुछ तो निकल सकता है। अब वो आपसे बोल रहा है कि आप क्या निकाल रही है? पी वन, पी वन निकल सकता है। अगर आप ये आठ रुपए डिविडेंड डिक्लेयर्ड करते हो या तो फिर आप आठ रुपए डिविडेंड डिक्लेयर्ड नहीं करते हो। एमएम क्या समझाने की कोशिश कर रहा है, चाहे डिविडेंड डिक्लेयर्ड कीजिए चाहे डिविडेंड डिक्लेयर्ड मत कीजिए, शेयर होल्डर का वेल्थ एक ही रहेगा, वही बात हमको। तो पहले नंबर पे क्या निकालना है? P one. फिर से दूसरा क्या मांग रहा है वो बाद में समझेंगे, पहले पी वन निकालते हैं। दोनों कंडीशन में डिक्लेयर्ड ना not declared. Point number 1, price at the end of year 1।
P one का formula P zero one plus K minus D one, या डी लिख दो चल जाएगा। सबसे पहले क्या बोल रहे हैं, शेयर, अ, डिविडेंड डिक्लेयर्ड, तो बताओ कि पी वन कितना आएगा। पी जीरो कितना, एक सौ पचास, वन पॉइंट वन टू, और डिविडेंड डिक्लेयर्ड मतलब माइनस कितना करोगे, आठ, तो प्राइस कितना आ गया, वन सिक्सटी, वन सिक्सटी आ गया भाई, ठीक। दूसरा क्या करोगे, नॉट डिक्लेयर्ड मतलब डिविडेंड को जीरो कर देंगे सर। वाओ, मैं पहुँच रहा हूँ वहाँ तक। P one is equal to one fifty one point one two, dividend ना भी लिखूं तो चलेगा, तो कितना आ गया वन सिक्सटी एट। अगर यहाँ तक क्वेश्चन आए तो पाँच नंबर का आएगा, ठीक है। तो इसमें तो कुछ था ही नहीं। और उसने क्या बोला, वेल्थ में कोई चेंज होगा क्या, नहीं होगा। अब क्या करना है इसके बाद, आगे चलते हैं। वेल्थ, क्या वेल्थ निकल रहा है, नहीं। कब निकलेगा, थर्ड स्टेप में, वो लास्ट में मांगेगा। पॉइंट नंबर टू, अब ये वाला पॉइंट बच्चों से नहीं बनता, प्लीज़ यहाँ साथ दे दो। पहले मैं कुछ कैलकुलेशन नहीं करवा रहा हूँ, आराम से समझ। एक बात बताओ यार, एक शेयर पे कितना रुपए डिविडेंड दिया, आठ। टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, दस लाख। तो उस हिसाब से कितना डिविडेंड जा रहा है हमारे पास, अस्सी लाख रुपया, ठीक है। बोल रहा है how many new shares are to be issued by the company at the end of accounting year on the assumption that income कितना हुआ था आपके पास। सर हमारे पास दो करोड़ का इनकम हुआ था और आपको पैसा कितना लग रहा है, चार करोड़। आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, आपको चार करोड़ रुपए लग रहा है। क्या आपके पास पहले से कुछ है पैसे रिटर्न? पहले तो आपने क्या किया था, डिविडेंड डिक्लेयर कर दिया था जोश में आके। बोला आठ इंटू दस कितना रुपया डिविडेंड दे दिया, अस्सी लाख। आराम से सोचना, हमारे पास इनकम कितना था, दो करोड़। दो करोड़ में से डिविडेंड कितना दे दिया, अस्सी लाख। बोलो अभी हम कितना बचा है हमारे पास, एक सौ बीस, एक सौ बीस लाख। चाहिए कितना था, इन चार करोड़ चाहिए था, चार सौ लाख, उसमें से डिविडेंड कितना दे दिया, एक सौ बीस लाख रुपए बचा, उसका तो यूज कर ही सकते हैं। अब बच, और कितना पैसा चाहिए, 280 लाख रुपए चाहिए, क्या करें? न्यू शेयर ही इश्यू करना पड़ेगा। क्या डेट से पैसों का व्यवस्था कर सकते हैं? नहीं। एमएम का एजम्पशन। न्यू शेयर इश्यू करने पे कोई ट्रांजैक्शन कॉस्ट नहीं लगता है। शॉर्ट नोट आया था, एमएम का एजम्पशन बताइए कर आता है। और एक शेयर कितने में इश्यू करोगे, कब इश्यू करना है? एक साल बाद। तो मैंने आपको एक बात बताया था कि शेयर किस पे इश्यू होता है, मार्केट प्राइस डिक्लेयर करोगे तो मार्केट प्राइस कितना होगा, 160। करो कैलकुलेशन, 280 लाख चाहिए, 2 करोड़ 80 लाख। अब अब मुझे टोटल में मतलब पूरा जीरो लेकर बताओ ना यार, 280 लाख चाहिए और एक शेयर कितने में इश्यू कर रहे हैं? हाँ, 1,75,000 शेयर्स आ गया ना यार, यहाँ तक समझ में? तो कितना शेयर्स आ गया? 1,75,000। मैंने एक फॉर्मेट बनाया हूँ नंबर ऑफ शेयर्स में, चेक करो पहले। सबसे पहले मैंने कहा यार इन्वेस्टमेंट कितना करना है, उसमें से माइनस कर देंगे रिटर्न, बचा हुआ fund required divided by P one, तो नंबर ऑफ शेयर्स आ गया। अच्छा डिविडेंड डिक्लेयर नहीं करते तो कितने नंबर ऑफ शेयर्स? नहीं, नंबर ऑफ शेयर्स कितने इश्यू करना, डिविडेंड डिक्लेयर नहीं करते तो 400 में से 200 तो हमारे पास था। अच्छा रुक जाओ रुक जाओ, फिर से फिर से 400 लाख की जरूरत है, ये तो पूरा 200 बचा रहा है यार, 2 करोड़। One one nine zero four seven point six one, बस यही मुश्किल था, बाकी और कुछ नहीं। पॉइंट नंबर 2 मुश्किल है थोड़ा। तो न्यू शेयर्स कितने इश्यू करना, बस इसी में दिक्कत आती है बच्चों को, बाकी दिक्कत नहीं है। सर, अ, आप लिखवाओगे ना? हाँ मैं लिखवा रहा हूँ अच्छे से। तो पहला वाला काम तो हो गया, पी वन निकल गया, ठीक है। अब क्या करें, न्यू शेयर्स। तो सुनो ना यार, ऐसा कर लेते हैं ना, एक कॉलम में आ जाएगा डिक्लेयर्ड, एक में लिखते हैं नॉट डिक्लेयर्ड, तो दोनों एक साथ हो जाएँगे। Point number 2, number of new shares to be, दो कॉलम बना लेते, एक साथ हो जाएगा तो वो अच्छा।
पहला क्या था? डिक्लेयर्ड, और दूसरा आएगा नॉट। इन्वेस्टमेंट कितना करना है सर? इन्वेस्टमेंट करना है चार करोड़, जीरो जीरो लगा के कर, माइनस क्या करोगे? रिटर्न अर्निंग, बस वही सोच समझ के करना। टोटल हमारे पास यहाँ कितना था? दो सौ लाख, और उसमें से डिविडेंड कितना दे दिया? अस्सी लाख। तो रिटर्न अर्निंग कितना बचा यहाँ? एक सौ बीस लाख। और यहाँ तो जब डिक्लेयर्ड ही नहीं किए तो पूरा की पूरा रिटर्न अर्निंग बच गया। तो बताओ कितना फंड चाहिए हमको? दो करोड़ अस्सी लाख, और यहाँ दो करोड़। शेयर इश्यू करोगे डिवाइडेड बाय पी वन, एक साल बाद नंबर ऑफ शेयर्स इश्यू करना है। तो यहाँ डिक्लेयर किए थे तब प्राइस कितना था यार? एक सौ साठ, और यहाँ वन सिक्सटी एट। तो number of shares one lakh seventy five thousand shares, one one nine zero six six one nine. तो मैं फिर से बोल रहा हूँ, क्या शेयर्स फ्रैक्शन में इश्यू हो के? यस, एम एम के। अच्छा, जो अर्निंग हम कमाते हैं उस पर टैक्स लगेगा कि नहीं? नहीं, नो टैक्सेशन। सुन लो भाई, ये सब है, no taxation, no transaction cost, और शेयर्स फ्रैक्शन में इश्यू हो गए। कैपिटल मार्केट इज परफेक्ट, वो आपको समझ में आएगा नहीं क्या है कैपिटल मार्केट। सर ये थ्योरी आप एक साथ पढ़ाओगे ना सारी? हाँ एक साथ करवा दूंगा। जैसे देखो, आ, कभी नाम सुना सुजुकी, सुजुकी समुराई करके? समुराई, समुराई शब्द कहाँ का है? जापान। आना यार। बुलडॉग, बुलडॉग कहाँ चलता है? बुलडॉग कहाँ का डॉगी है? हाँ, ब्रि-, ब्रिटेन, यूके। सर ये एग्जाम में आएगा कि बुलडॉग? <laughs> चलो अब सुनो, अभी बात करूँगा ना मैं। अब point number three last, to the market value of shares at the end of accounting year will remain the same whether dividend are distributed or not. Point number three में हमें मार्केट वैल्यू ऑफ शेयर्स निकालना है। शेयर्स समझते हो ना, मतलब जितने भी शेयर्स है उसको मार्केट प्राइस से मल्टीप्लाई करो तो मार्केट वैल्यू ऑफ शेयर्स आ जाएगा। तो सर कहना क्या चाहते हो, कहना क्या चाहता हूँ वो मैं पॉइंट नंबर थ्री में करवा ही देता हूँ, टेंशन का। देखोगे पॉइंट नंबर थ्री हमें निकालना wealth of share holder, wealth of share दोनों सिचुएशन में कौन कौन सा था, एक था डिक्लेयर्ड और एक था not declared. Number of shares पहले से थे क्या हमारे पास कुछ एग्जिस्टिंग, दस लाख, और न्यू शेयर्स भी इश्यू किया आपने, यहाँ तो one lakh seventy five thousand shares issue कर दिया और यहाँ one one nine zero four seven point six one nine. तो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो गए, ग्यारह लाख पचहत्तर हजार, और यहाँ ग्यारह लाख नब्बे हजार फोर वन सेवन है क्या, one one nine zero four seven, नहीं तो कम नहीं दिख रहा है क्या, triple one nine zero four seven point six one nine. इसको मल्टीप्लाई किससे कर देंगे, प्राइस से, पी वन, यहाँ प्राइस कितना है एक सौ साठ और यहाँ प्राइस कितना है वन सिक्सटी एट। तो वेल्थ निकालो, राउंड ऑफ करके बोल दो सीधा अठारह सौ अस्सी लाख, ठीक है, वही तो आएगा। एम एम तो वही बोल रहा था चिल्ला चिल्ला के, वही आएगा वही आएगा, अठारह सौ अस्सी लाख बोलता चेंज थोड़ी ना होगा, वही आएगा। अच्छा कुछ बच्चे तो और शक में आ जाएँगे, अरे वही कैसे आ गया, <laughs> वही तो करने वाले, <laughs> सेम कैसे आ गया भाई, <laughs> ये आया कि नहीं, ये सेम आना चाहिए लास्ट में। सर घुमा फिरा के प्लस माइनस कर रहे हो सीधा सीधा, बस खत्म है, इतना ही था और कुछ नहीं करना।
इसमें तीनों स्टेप काम करना, step number one, step number two, step number homework. मैं पूरा सिलेबस खत्म होने के बाद टेस्ट लूंगा। फोर्टी टू होमवर्क। अब देखो फोर्टी थ्री सुनोगे ध्यान से, देखो dividend is paid, dividend is not paid, क्या मांगा है? प्राइस पी वन, और दूसरा क्या बोल रहा है? नंबर ऑफ शेयर्स। पर सेकंड स्टेप का भी आधा बोल रहा है, इफ डिविडेंड is paid, इस सिचुएशन में आपको क्या निकालना है? नंबर ऑफ शेयर्स। बस इतना ही था क्वेश्चन। हाँ होमवर्क फोर्टी फोर तो अभी किया है, same question. Cut. Forty five T Y K one, homework तीन स्टेप में काम करना। नहीं ये तो सेम क्वेश्चन, एक सौ पचास, आठ, दस, बस यहाँ पूरा नाम लिख दिया मिलर मोडिग्लियानी, और नीचे नीचे चेंज हुआ है तीन करोड़ छः करोड़, टी वाई के है ना यार। चलो होमवर्क काट दिया क्या? जो काटा था उसको काटा। हाँ नहीं है, रेसिडुअल वाला नहीं करना एक भी, पूरा कट कर दो, वो तो मैंने बाहर का उठाया था सी। हाँ जी पूरा काट दो।
ऐसे काटते हैं, ऐसे नहीं काटते।
चलो दो फॉर्मूले लिखवाना, दो फॉर्मूले समझाना, बड़े मुश्किल से दस मिनट लगेगा, लेकिन पता नहीं मेरा दिल करता है कि, कि उसका क्वेश्चन नहीं है, एग्जाम्पल तो करवा के ख़त्म करूँ, है ना। हाँ मतलब एग्जाम्पल कर लेते हैं। अब आपकी किस्मत खराब रही तो कुछ नहीं कर सकते, आ गए अब तो। लिंटनर मॉडल। <laughs> हाँ बुक की ज़रूरत नहीं, बस मेरी बात अब ठीक से समझना, थोड़ा सा ऐसे भी नहीं कि हवा में करवा दूंगा। It means ये फॉर्मूला जो बता रहा ना, वो उसने एक फॉर्मूला दिया है कि डी वन कैसे निकाल। ठीक, पहले लिख लो फिर समझा रहा हूँ। D zero plus D P S into dividend pay out ratio minus D zero into A F. A F का मतलब एडजस्टमेंट फैक्टर। चलो आधा सही है कम से कम। <laughs> एक टॉपिक है डिविडेंड पॉलिसी, थियरी है, थियरी अलग से ही करवाऊंगा मैं। आ, ऐसी कंपनी, एक सुनना ध्यान से, मैं जो डिविडेंड पॉलिसी का नाम ले रहा हूँ, एक है constant dividend pay out ratio plan. मतलब यार फिफ्टी परसेंट, मतलब दस रुपया कमाया हमने तो फिफ्टी परसेंट कितना होता है, पाँच रुपये, पाँच रुपये डिविडेंड देंगे। अगले साल चार रुपये कमाया तो फिफ्टी परसेंट कितना होता है, दो रुपये डिविडेंड देंगे। उसके बाद जीरो कमाया तो डिविडेंड कितना देंगे, जीरो। एक ऐसी कंपनी है जो कमाती है तो उसका फिफ्टी परसेंट डिविडेंड देती है, और एक ऐसी कंपनी है जो स्टेबल देती है कि हर साल मिलेगा मिलेगा। कौन सी कंपनी के शेयर खरीदना पसंद है? हम कितना भी कमाए, ज्यादा कमाएंगे तो बहुत ज्यादा डिविडेंड नहीं दे देंगे, स्टेबल रखेंगे। <laughs> कौन सी कंपनी एक्चुअली ना यार, इसमें ना हम अपनी फ्यूचर की प्लानिंग नहीं कर सकते। स्टारबक्स जाएंगे अगले साल वो डिविडेंड मिलेगा, पता लगा कमाया नहीं तो जीरो। आप नहीं समझ रहे हो। It means यार हम अपनी इनकम प्लान नहीं कर सकते कि कब मिलेगा कि नहीं मिलेगा। इसलिए ये जो पे आउट रेशो वाली पॉलिसी है ना, वो अच्छी पॉलिसी नहीं मानी। कौन सी वाली मानी जाती है? स्टेबल। और फिर कुछ लोगों का कहना है कि यार कि स्टेबल का एक तरीका है, अब स्टेबल है, हर साल दो रुपए दो रुपए दो रुपए दो रुपए ही मिलेगा, क्या आप ऐसी कंपनी के शेयर खरीदना पसंद करोगे? नहीं यार, कुछ तो ग्रो करो। अब देखना ध्यान से, मैं कुछ कहना चाहता हूँ। एक ऐसी कंपनी है, बोले बढ़ाओ, अर्निंग बढ़ती है ना तो डिविडेंड भी बढ़ाइए, पर उसी रेशो में मत बढ़ा दीजिए, थोड़ा सा बढ़ाओ। अर्निंग गिरी तो डिविडेंड भी कम करो, पर थोड़ा सा कम करो। मतलब इसमें फ्लक्चुएशन क्या होना चाहिए, कम। अर्निंग में जितना फ्लक्चुएशन हो रहा है उससे थोड़ा सा कम होना चाहिए। पिछले डिविडेंड से आने वाला डिविडेंड में थोड़ा सा फ्लक्चुएशन कर सकते हो, अर्निंग पर डिपेंड करता है।
तो ये क्या कहना चाहता है लिंटनर, यही बात बोलना चाह रहा है कि भैया देखो, जब आप डिविडेंड पे आउट रेशियो देते हो ना, दो अर्निंग के हिसाब से दो, लेकिन बहुत ज़्यादा चेंज मत करो। अगर ध्यान से समझना, पिछला डिविडेंड था पाँच, ठीक है सर, और अभी कितना कमाया मैंने बारह, ये क्या चीज़ है, ईपीएस। ईपीएस तो कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश करो। ये क्या है, डी जीरो, ये ईपीएस, और हमारा टारगेट है कि हम साठ परसेंट डिविडेंड देंगे, बारह नहीं, और इसको और ईपीएस को बढ़ा देता हूँ मैं, मान लो इसको ले लेते हैं अठारह रुपये, तो अठारह रुपये का साठ परसेंट कितना होता है, टेन पॉइंट एट। पिछले साल कितना दिए थे, अभी कितना दे रहा, शेयर होल्डर तो हवा में उड़ेंगे। टेन पॉइंट एट दिया, अगले साल कम कमाया और आपने कम दिया तो वो तो चढ़ाई कर देंगे, शेयर बेचना स्टार्ट करेंगे, शेयर का प्राइस गिरेगा। तो बोले नहीं, शुरू में क्यों आप लालच दे रहे हो, मत दो टेन पॉइंट एट, टेन पॉइंट एट से थोड़ा सा बढ़ाओ। अब ये थोड़ा सा क्या होता है ये आप पर डिपेंड करता है, ये दिया रहेगा क्वेश्चन में। मैं कह रहा हूँ कि थोड़ा सा मतलब आप एक काम करो, उसका पॉइंट थ्री जो डिफरेंस है उसका पॉइंट थ्री दो। अब ध्यान से समझना, अब इस फॉर्मूले में डालने की कोशिश कर रहा हूँ। डी जीरो कितना था, पाँच, क्या मुझे बढ़ाना है, यस। ईपीएस कितना था, अठारह, उसका वैसे हम कितना देने वाले थे, साठ परसेंट, तो कितना होता था, टेन पॉइंट एट। कितना बढ़ाने का सोच रहे थे, माइनस पाँच, कितना बढ़ाने का सोच रहे थे पिछले से आप कितना बढ़ाने का, अमाउंट में बता सकते हैं, फाइव पॉइंट एट बढ़ा रहे थे इस बार, बोले फाइव पॉइंट एट मत बढ़ाइए, उसका सिर्फ और सिर्फ थर्टी परसेंट ही बढ़ाइए
Point seven four.
बस। मैं सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला का लॉजिक समझाने के, इसको रट नहीं सकते थे आप किसी भी हालत में, नहीं रट नहीं सकते थे भाई, वो रटवा दे और जो रट ले बहुत बड़ी बात है, फिर तो पक्का सीए बन गया। इसको आपको समझना ही पड़ेगा। एक एग्जाम्पल लिख लेते हैं, तो लिख लो, ये वाला लिख लेते हैं बस, ये डी वन निकालने के लिए आता है और इस पे कोई क्वेश्चन भी नहीं है, तो खत्म, लिंटनर मॉडल खत्म। और एक करवाना है बस काम। तो डी जीरो कितना एग्जाम्पल करके लिखोगे, डी जीरो कितना लिया था, पाँच, और ईपीएस अभी कितना है, अठारह, वाह याद हो गया। और क्या था, target pay out ratio, dividend pay out ratio sixty percent, और इसके अलावा क्या चाहिए, एडजस्टमेंट फैक्टर पॉइंट थ्री, और डी वन कितना, वो भी आप बता मत देना, वो निकालना है, ठीक है, कर लो इसको।
ठीक है, six point Graham and Dodd model है ना यार, थियरी ट्रेडिशनल अप्रोच भी बोलते हैं या ट्रेडिशनल मॉडल भी बोलते हैं, ग्राहम एंड डॉड। इसमें ना बहुत ज़्यादा रिसर्च नहीं करवा रहा हूँ, सीधा ये प्राइस पी जीरो निकालने का फॉर्मूला बताए। जैसे ईपीएस होता है ना, याद, याद करो प्राइस अर्निंग रेशियो दिया रहता था तो एमपीएस कैसे निकालते थे? EPS into P ratio. इनका क्या सोचना था, लॉजिक दे रहा हूँ, फॉर्मूले के डेरिवेशन पे नहीं जाऊंगा। इनका ये एक सोचना था कि भाई आप अर्निंग्स पे कैसे फोकस कर सकते हो। मान लो कंपनी कमा रही है और डिविडेंड नहीं दे रही है, तो आप अर्निंग से क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हो? आपके पास दो चीजें हैं, एक है अर्निंग और एक है डिविडेंड। किसको ज्यादा वेट दोगे अगर देना है तो? क-, कंपनी के शेयर का प्राइस शेयर होल्डर ज्यादा इच्छा, इच्छुक किसमें होते, अर्निंग में कि डिविडेंड में? डिविडेंड। डिविडेंड। हालांकि इसमें से डिविडेंड देने के बाद क्या बचता है आपका? Return earning. ये भी इंपॉर्टेंट है, पर ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो अभी हाथ में मिल गया वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना। तो बोले भाई आप इसको ज्यादा वेट दीजिए। आप क्या कर रहे हो, आप ईपीएस इंटू क्या कर रहे हो, प्राइस अर्निंग रेशो। बोले ये ठीक है, पर ये जो है ना ईपीएस, इसको दो भागों में बांट दीजिए। किस किस में? बोले एक डिविडेंड और एक रिटर्न अर्निंग। और बोले इसको ज्यादा वेट दीजिए और इसको कम वेट दीजिए, बस बस और कुछ नहीं बोला है उसने। और बात भी सही है, जो पहले हमारे हाथ में मिल जाएगा उसको ज्यादा वेट देते हैं ना। तो इन्होंने एक फॉर्मूला लिखा, डिविडेंड प्लस ईपीएस को ही बांट रहा हूं मैं।
EPS divided by three. इसको अगर मैं फॉर्मूला डेरिवेशन में जाऊँगा ना तो मैं बोलूँगा रिटर्न अर्निंग से चार गुना ज़्यादा, पर यह भी समझ यहाँ क्या लिखा होना चाहिए आपके हिसाब से, रिटर्न अर्निंग। अब सुनो, मैं डेरिवेशन करवा दूँ इसका, बाद में करवा दूँ। मल्टीप्लायर, हाँ एम, एम का मतलब मल्टीप्लायर, ठीक, बस खत्म, इतना ही था। ठीक है, डिविडेंड अर्निंग एक्चुअली ना अगर इसको मैं तोड़ूँ ना तो आपको ये समझ में आएगा, अगर बहुत ज़्यादा मैथ्स जिसका अच्छा ना उसको समझ में आएगा कि सर रिटर्न अर्निंग पे जितना वेट देते हो ना उससे चार गुना ज़्यादा आप डिविडेंड पर वेट दे रहे हो, फोर डी, ये मैं बता रहा हूँ। और रिटर्न अर्निंग को रिटर्न अर्निंग बोल सकता हूँ मैं ऐसे, या फिर रिटर्न अर्निंग कैसे बनता है, ई माइनस डी, तो इसको डिराइव करेगा ना, मालूम है क्या आएगा, इसको डिराइव करेगा तो ये जाएगा D plus E divided by three, automatic आ जाएगा। जितना रिटर्न अर्निंग पे वेट दे रहे हो उससे चार गुना ज़्यादा डिविडेंड पे वेट। तो कोई एग्जाम्पल एग्जाम्पल लिखना है कि हो जाएगा, छोड़ दो। पेपर है क्या, मैं कल वो ख़त्म करते ना यार। अच्छा एक एग्जाम, बात सही बोल रहे हो, ऐसे तो याद रहेगा नहीं। Example EPS rupees eight, dividend pay out ratio forty percent, multiplier eight times, जैसे प्राइस मल्टीप्लायर मतलब जैसे प्राइस अर्निंग रेशियो होता, और आपको निकालना है P zero. Forty six point nine. ठीक है, ये तो मैंने करवा दिया कि उसके क्वेश्चन है नहीं, थोड़ा बहुत थियरी लिखा था, फॉर्मूले लिखे थे तो मैंने एक्सप्लेन कर दिया बस। ठीक है, ठीक है जी।